सभी किसान भाइयों और दर्शकों को हमारा नमस्कार। किसान भाइयों, आजकल देखा जा रहा है कि जो विभिन्न बागानी फसलें हैं जैसे कि अनार, अमरूद और ड्रैगन फ्रूट, इन सब में सूत्रकृमियों का प्रकोप काफ़ी बढ़ गया है। इस अंक में मैं आपको अमरूदों में लगने वाले सूत्रकृमि से होने वाले नुकसान और उसके प्रबंधन के बारे में जानकारी दूँगा। किसान भाइयों, अमरूद की जड़ों में एक सूत्रकृमि पाया जाता है जिसको कि मिलाइडोगाइन एंटरलोबाई के नाम से हम जानते हैं। यह जड़ गांठ सूत्रकृमि है। ये सूत्रकृमि के छोटे छोटे लार्वा आपको आंखों से कभी नहीं दिखेंगे, पर ये मिट्टी के अंदर रहते हैं और महीन घाव बना के जड़ों के अंदर घुस जाते हैं। जड़ों में घुसने के बाद यह जड़ों में गांठों जैसी संरचनाओं को बनाते हैं और उससे जड़ों का पूरा आकार खराब हो जाता है। सूत्रकृमियों द्वारा बनाए गए घावों से जड़ों में अलग अलग रोग उत्पन्न करने वाले जीवाणु और फफूंद भी घुसते हैं और ये सब मिलके पौधों में बीमारियां पैदा करते हैं। 15 से 20 साल तक चलने वाले बागान 4 से 5 साल में खत्म हो जाते हैं। अभी तक यह बीमारी भारत के 11 विभिन्न प्रदेशों से रिपोर्ट की जा चुकी है, जिसमें कि उत्तराखंड, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, कर्नाटक, तमिलनाडु आदि प्रमुख हैं। पौधे के ऊपरी हिस्से में जो लक्षण आते हैं उनमें पत्तियों का पीला पड़ना, पत्तियों का फोल्ड होना और मुरझाना है, जो कि पानी की कमी की अवस्था में ज़्यादा अच्छे से दिखाई पड़ता है। जड़ों में गांठें बनना और सड़ना इन सूत्रकृमियों के इन्फेक्शन का प्रमुख लक्षण है। अब हम बात करते हैं कि ये सूत्रकृमि आपके खेतों में आते कहाँ से हैं और इनको हम कैसे नियंत्रित कर सकते हैं। पहला तरीका ये है कि जिस भी ज़मीन में आप अमरूद के बागान लगाने की कोशिश कर रहे हैं या करने जा रहे हैं, उस ज़मीन की आप मिट्टी की अच्छे से जांच करवा लें और ये सुनिश्चित कर लें कि उस ज़मीन में सूत्रकृमि नहीं है। ये जांच आपके नज़दीकी कृषि विश्वविद्यालय या कृषि महाविद्यालय में, नहीं तो पूसा संस्थान में उपलब्ध है। खेतों को सूत्रकृमियों से बचाए रखने का दूसरा और सबसे महत्वपूर्ण उपाय है, जिस भी नर्सरी से आप अपने लिए पौधे लेने जा रहे हैं, ये आप सुनिश्चित करें कि उस नर्सरी में जो आप पौधे खरीद रहे हैं वो सूत्रकृमियों से बिल्कुल मुक्त है। इसको देखने के लिए आपको उस नर्सरी में चार या पांच या ज़्यादा पौधे उठा के उनकी जड़ों को अच्छे से साफ करके ये सुनिश्चित करना पड़ेगा कि उसकी जड़ों में किसी भी प्रकार की कोई भी गांठ नहीं हो। इस बारे में आप बिल्कुल भी ढिलाई नहीं दे सकते, क्योंकि अगर किसी भी पौधे की जड़ में एक भी गांठ होगी तो वो आपके खेत में आके बाकी सारे पौधे को और उस खेत को सूत्रकृमियों से इन्फेक्ट करा के बागान को नष्ट कर देगी। कई समझदार किसान भाई ऐसा भी करते हैं कि वो पौध को नर्सरी से घर लाके सीधे बागान में लगाने के बजाय एक छोटे से ज़मीन के टुकड़े में लगा लेते हैं, ताकि वहाँ पे पौधों की मैच्योरिटी भी हो जाती है और अगर उसमें किसी प्रकार के सूत्रकृमि का लक्षण प्रकट होना होता है तो वो एक महीने के अंदर में आपको दिखाई पड़ जाएगा। जब आप बिल्कुल पूरी तरह से सुनिश्चित कर लें कि आपकी लाई हुई पौध सूत्रकृमियों से एकदम फ्री है और उसकी किसी भी जड़ में कोई भी गांठ नहीं है, तभी आप पौधों को अपने बागान वाली ज़मीन में लगाएँ। नए नए बागानों में होने वाले अधिकतर सूत्रकृमि इन्फेक्शन की वजह नर्सरियों से लाए गए इन्फेक्टेड प्लांटिंग मटेरियल या इन्फेक्टेड पौधे ही होते हैं। इसलिए आपको इस जगह पर बहुत सावधानी बरतने की ज़रूरत है। तीसरा चरण होता है जब आपको, आपने ये सुनिश्चित कर लिया है कि आपके बागान की मिट्टी ठीक है और आपके पौधों में किसी प्रकार का कोई सूत्रकृमि इन्फेक्शन नहीं है, उनकी जड़ों में किसी प्रकार की कोई गांठ नहीं है, तब आप अमरूद के पौधों को गड्ढा बना के बागान वाली ज़मीन में लगाते हैं। अब आपको यहाँ पर यह ध्यान देना है, पौधों को लगाने से पहले जो आप गड्ढा खोदते हैं उसकी मिट्टी में आपको दो से पाँच किलो अच्छी तरह से सड़ी हुई खाद मिलानी है और उसके बाद ही पौधे को उसमें गड्ढे में लगाना है। सड़ी हुई खाद में बहुत सारे अच्छे जीवाणु होते हैं जिनकी वजह से सूत्रकृमि अगर वहाँ होते भी हैं उससे वो सूत्रकृमि मर जाते हैं। अब आता है हमारा चौथा और अंतिम चरण। आप निरीक्षण के दौरान पाते हैं कि कुछ पौधों की पत्तियाँ पीली पड़ रही हैं या मुरझा रही हैं, तो आप उन पौधों की जड़ों को चेक करना ना भूलें। अगर आपको उनमें से किसी में भी गांठ नज़र आती है तो आपको तुरंत उसका उपचार करने की ज़रूरत पड़ेगी। उपचार करने के लिए अगर आपको कम गांठें मिलती हैं कि एक फंगल बायोकंट्रोल एजेंट होता है जो सूत्रकृमि को नियंत्रित करता है, उसका नाम है परप्यूरियोसिलियम लाइलेसिनम। ये यॉर्कर या बायोनिमेटॉन के नाम से भारतीय बाजारों में उपलब्ध है। इस फॉर्मुलेशन की एक किलोग्राम मात्रा को एक टन खाद में मिला के उसको एक हफ्ते से पंद्रह दिन तक अच्छे से ढक के सड़ने दें। बीच-बीच में उसको हिलाते भी रहें ताकि फंगस पूरे खाद में अच्छे से मिक्स हो जाए और उसके स्पोर्स की मात्रा उस खाद के अंदर बढ़ जाए। इसके बाद अब इस सड़ी हुई खाद को, जिसमें कि अब फंगल बायोकंट्रोल एजेंट के स्पोर्स मिले हुए हैं, आप सुनिश्चित मात्रा में पौधों की जड़ों के चारों तरफ अच्छे से मिला दीजिए और एक हल्की सिंचाई अवश्य कर दीजिए। इससे क्या होगा कि जो फंगस के स्पोर होंगे वो पानी के साथ जो भी मिट्टी में सूत्रकृमि होंगे उनको जाके इन्फेक्ट करेंगे और उनको मार देंगे। और आखिरी उपाय जो हमें पौधों में करना है वो ये है कि अगर गांठें बहुत ज़्यादा मिल रही हैं आपको तो केमिकल्स होते हैं, जैसे कि निमिड्स नाम का एक निमेटिसाइड है और दूसरा है कार्बोफ्यूरॉन। इसकी 40 ग्राम मात्रा को प्रति पौधे को आपको देना है। तो 40 ग्राम मात्रा बहुत कम होती है, इसलिए आप उसको मिट्टी में मिला के इतना बना लीजिए कि उसे आप पौधे के चारों तरफ अच्छे से मिट्टी में मिला दीजिए और उसके बाद एक हल्की सिंचाई कर दीजिए। इन सब कदमों को उठाने से आप अपनी अमरूद की फसल को सूत्रकृमियों से बचा पाएंगे।
अब एक प्रश्न बहुत सारे किसान भाई हम लोगों से पूछते हैं कि कई बार सूत्रकृमि का इन्फेक्शन जो होता है उनको देर से दिखाई पड़ता है, जब उनके बागान की उम्र या पौधे की उम्र पाँच से छः साल होती है। तो उस केस में आपको ये देखना होता है कि पौधों में फलों का कितना उत्पादन हो रहा है। धीरे धीरे अगर कम हो रहा है तो आप अपने विवेक से निर्णय लीजिए, और अगर आपको लगता है कि अब आपका बागान जो है वो ज़्यादा खर्चा मांग रहा है और फलों का उत्पादन उतना ज़्यादा नहीं हो रहा है, तो आप उस केस में अमरूद के पौधों को वहाँ से हटा सकते हैं। जिन जगहों पे, जिन बागानों में सूत्रकृमियों का इन्फेक्शन आ गया है, इसलिए अगर आप दोबारा से वहाँ अमरूद लगाएंगे तो ये दोबारा से आपके बागान को ख़राब करेंगे। इसलिए आप वहाँ पर सरसों और अन्य फसलें लगा सकते हैं या गेंदा लगा सकते हैं। इन फसलों को सूत्रकृमि इन्फेक्ट नहीं करते हैं और आप कुछ सालों के बाद फिर से जब आपका बागान सैनिटाइज्ड हो जाएगा, फिर आप एक बार अमरूद लगाने के बारे में सोच सकते हैं।